थाने के दिवा इलाके में बच्चा चोर समझ कर एक वक्त की जम कर पिटाई कर दिया गया मामला कल करीब एक वज़े के आसपास में दिवा के मुम्रा देवी कालोनी में हुआ है बच्चा चोर की गलत फहिमी में पिंटू निशाद 22 वर्षिये नमाच एक वक्त की भीड़े ने जम कर पिटाई कर दिया मौके पर पहुंची पुलिस ने किसी तरह से भीड़ के चंगुल से इस वक्त को बचाया और इसे इलाज के लिए हॉस्पिटल भीजा गया जानकारी के मुताविक दिवा के मुम्रा देवी कालोनी के पास से एक ट्रक गुजट रहा था इसी दोरान रोट के किनारे खड़ा ये युवक पिंटू ने साथ पीछे की तरफ हटा तो इसके पीछे एक छोटी सी लड़की खड़ी होई थी जिसका पैर पढ़ गया कि दोरान ये बक्ची चिलाने लगी और इस बक्ची की मा चोड समझ कर चिलाने लगे इसी दोरान यहाँ पर भीड कत्ठा हो गई और ये सिवक को बक्चा चोड समझ कर इसकी जम कर पीटाएं कर दी गई पुलिस का कहना है कि बिना सोचे समझे किसी को भी बच्चा चोर समझ कर लोग पीटने लगते हैं जो बिलकुल गलत है अगर किसी को भी इस तरह की जानकारी मिलती है कि कोई बच्चा चोर पकड़ा गया है तो उससे पुलिस को जानकारी देना चाहिए ना कि जो है भीड खुद फैसला ले और इस तरह के अफवाहों की उजासे किसी बेवुना को रोट पर पीट डाला जाए मुम्रा पुलिस टेशन के सिनियर पियाई अशोक कडलक ने लोगों से अवहान किया है कि लोग अफवाहों पर ध्यान ना दे अगर किसी भी तरह की ऐसी घटनाय सामने आती है तो वो फौरन इसकी जानकारी पुलिस को दें ना कि किसी वेक्ति के साथ भीड कठा हो जाए और उसे मार पीट जो है उसके साथ किया जाए पुलिस को भी आप जानकारी दें अगर आपके सामने कुछ ऐसा मामला आता है कानून को अपने हाथ में न लगे